दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे sigatoka के बारे में। अभी फरवरी का मध्य चल रहा है, रात में तो काफ़ी ज़्यादा ठंड रहती है अभी भी, लेकिन जो दिन का टेम्परेचर है उस समय काफ़ी गर्मी होने लगी है। तो ये जो तापमान का ये जो अंतर हो रहा है, इसी की वजह से केले में अब sigatoka आने की संभावना बढ़ गई है। sigatoka क्या होता है, तो जैसे केले की जो पत्तियां हैं या फिर जो तना है, इसमें जो काले रंग के छोटे-छोटे धब्बे आप देख रहे हैं, तो इसको ही हम लोग sigatoka कहते हैं। समय रहते इसकी रोकथाम करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि ये जो फंगस है ये हवा और पानी के माध्यम से बहुत तेज़ी से फैलता है। इसका यदि प्रकोप ज़्यादा हो जाए, इसकी समय से रोकथाम ना की जाए, तो ये जो केले की पत्तियां हैं उसका क्लोरोफिल पूरी तरीके से नष्ट कर देता है, केले की ग्रोथ भी रुक जाती है और केले की फसल पूरी तरीके से बर्बाद हो जाती है। इसकी जो रोकथाम के लिए एक बहुत ही अच्छा फंगिसाइड है कैब्रियोटॉप। sigatoka को कंट्रोल करने के लिए इससे अच्छा फंगिसाइड अभी तक तो मैंने इस्तेमाल किया नहीं है। ये थोड़ा महंगा होता है, लेकिन पूरे फसल चक्र में केवल पाँच या फिर छः बार ही इस फंगिसाइड का स्प्रे किया जाता है, लेकिन केलों में sigatoka फिर आता नहीं है। कैब्रियोटॉप एक सिस्टेमिक फंगिसाइड है जो कि फंगस के जो स्पोर्स होते हैं उसको ही बढ़ने से रोक देता है, जिसकी वजह से केलों में जो sigatoka है उसका तुरंत कंट्रोल हो जाता है। यदि रोग दिखने से पहले ही हम प्रिकॉशनरी स्प्रे कर दें तो उस समय जो कैब्रियोटॉप का रिजल्ट है वो सबसे अच्छा मिलता है। स्प्रे की बात करें तो 30 ग्राम की मात्रा काफ़ी होती है प्रति टंकी, और 600 ग्राम की जो कीमत है वो आपको तेरह सौ रुपये के आसपास मार्केट में मिल जाएगी। यदि केले का पौधा छोटा है तो पूरे पेड़ पर ही आप स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन यदि केले का पौधा बड़ा है तब केले के तने के उस भाग पर जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं, यदि आप वहाँ पर भी स्प्रे कर देते हैं तो भी sigatoka पूरी तरीके से रुक जाता है और इस तरीके से कम स्प्रे में ही आपको अच्छा रिजल्ट भी मिल जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।